सर्दी बाद में शुरू होती है और ज़ुकाम पहले हो जाता है। ऐसा ही हाल मेरा चल रहा है आजकल। ये जी यहाँ पे चावल आ चुके हैं हमारे, अब इनको धूप लगवाई जाएगी, फिर इनको निकलवाया जाएगा। उसके बाद जी पाँच से सात माह के लिए सुकून हो जाएगा चावलों की तरफ से। ये यहाँ पे जी मुर्गियों का फैंसी लंच चल रहा है। ये आयरन, फुल आयरन डाइट है इनकी। ये जिस दिन साग बनाया था तो उसके पत्ते यहाँ फेंकने आए थे, तो मैंने क्लिप रिकॉर्ड कर लिया था। ये अब इसमें से आयरन ले लेंगी और बस फिर इंशाल्लाह अंडे देंगी और इंशाल्लाह वो अंडे हम तक भी पहुँचेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उसके बाद जी मेरा गला शदीद ख़राब है, मैं एक रेमेडी भी आपसे शेयर करती हूँ। ये हमारी गाड़ी है जनाब, और ये गाड़ी जो है ना ये हमारे किसी काम की नहीं है। जब कहीं जाना होता है इसने ख़राब हो जाना होता है, जब घर पे हैं तो ये बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, जो अब मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करने लगी हूँ, ये मैंने बहुत आज़मूदा और पर्सनल मेरा जो है ना तजर्बा हुआ हुआ है इसके साथ, बहुत ही अच्छी है। जब जो हमें नज़ला ज़ुकाम जो रुक जाता है, जैसे हमें फ़ील होता है जी अब हमारा नाक बंद है, अब हमारा कान बंद है, काफ़ी दिनों से हमें खांसी है, ठीक नहीं हो रही, और रात को तो ये सारे सिम्टम्स कुछ ज़्यादा ही हो जाते हैं जैसे ही हम लेटते हैं, तो ये उसके लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। ये है जी गुल banafsha, जो आपको पंसारी की शॉप से मिलेगा। पंसार पे जाके आप कहेंगे कि हमें banafsha बूटी चाहिए, तो वो आपको इस तरह की बूटी दे देंगे। इसको आप दो चम्मच एक कप पानी में डाल दें। अगर आपने ज़्यादा बनाना है तो चार चम्मच दो कप पानी में डाल लें। इसको दो से तीन घंटे भिगो के रख दें। ये जब भिगोने से इसकी तासीर डबल हो जाती है। वैसे तो आप फ़ौरन भी बना सकते हैं, लेकिन इसको भिगो के रख दें तीन से चार घंटे या दो घंटे, मिनिमम टू आवर्स और मैक्सिमम थ्री टू फोर आवर्स। जैसे ही नज़ला ज़ुकाम होता है हम बच्चों को या ख़ुद को डॉक्टर के पास फ़ौरन ले जाते हैं। मैं मरियम को भी फ़ौरन से नहीं लेके जाती, जब मेरे कंट्रोल से बाहर हो जाती है बात फिर मैं लेके जाती हूँ। पहले मैं उसके साथ देसी टोटके करती हूँ, शहद को पानी में मिला के दे दिया, इस तरह करके, ताकि ये अच्छी चीज़ है ना, अल्लाह की तरफ से हम बीमार हो रहे हैं तो ये हमारे कोई बॉडी के जो ऐसा मादा है जो निकलना चाहिए वो ही निकल रहा है ना। लेकिन जब फिर बहुत दिन गुजर जाएँ और काम बहुत ज़ोर पकड़ जाए फिर तो उसका कुछ ना कुछ इलाज करना चाहिए। तो यहाँ पे जी मैंने इसको पकना रख दिया है। जितना पानी डालेंगे उसका जब हाफ रह जाएगा तो it's mean कि ये पक चुका है, अच्छे से इसका असर निकल गया है। इसके बाद इसको ये देखें इतना सा रखना है, मैंने इतना सा रखा है, मैंने मरियम को देना है और ख़ुद पीना है थोड़ा सा। आप लोग हाफ कप ले सकते हैं। बच्चों को आप एक साल से छोटे हैं तो ड्रॉपर के साथ दें, बड़े हैं तो उनको आप चम्मच के साथ दो दो तीन तीन चम्मच दिन में दो तीन दफ़ा दे दें। अब इसको स्टेन कर लेंगे। उसके बाद आप इसको बच्चों को देना है तो ये थोड़ा सा कड़वा सा जायका होगा इसका, जैसे जोशांदे का होता है इसी तरह का होगा। तो उसमें आपने शक्कर, चीनी, हनी जो मिलाना चाहे वो मिक्स कर सकते हैं। मैं इसमें एक चाय का चम्मच, छोटा चम्मच जो होता है हमारा, वो मैं हनी ऐड कर लूँगी। उसके बाद ईमान, मरियम और मोहित को मैंने पिला दिया है, उसके बाद ख़ुद पीऊँगी और फिर दोबारा बनाना हो तो दोबारा बना लूँगी। ये देखें माशाल्लाह जी, बच्चे बिल्कुल इरिटेट नहीं होते, वो पी लेते हैं इसको। हमारे बच्चे तो माशाल्लाह माशाल्लाह पी लेते हैं। मेरे बच्चों की दवाई से ऐसी मोहब्बत है कि मैं अगर मरियम को दवाई दे रही हूँ तो उससे पहले मुझे ईमान को दवाई पिलाना मेरे पे फ़र्ज़ है, वरना उसने शदीद रोना धोना डाल लेना है। ऐसे इन्होंने एक दूसरे के उसमें दवाई पीनी होती है शौक शौक में, इसलिए माशाल्लाह हमारे बच्चे दवाइयाँ बहुत शौक से पी लेते हैं, देसी दवाइयाँ भी पी लेते हैं, अर्क, ग्राई वाटर सब कुछ पी लेते हैं। ग्राई वाटर तो हमने भी साथ पी लेना होता है। यहाँ पे आपके सामने है, मैं इसको पिला रही हूँ, बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ है। अब अपने बच्चे को पिला के दिखा रही हूँ, it's mean कि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ है और एक दफ़ा मेरे कहने पे मेरी जो फ्रेंड्स देख रही हैं वो ट्राई कर लें। उसके बाद जी मैं मरियम को बिज़ी कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसके लिए दलिया बनाना है। तो इसको बिज़ी करने का बस एक ही तरीका है कि इसके सामने शाही मेवा खोल के उसमें से सख्त सख्त चीज़ें उठा ली जाएँ और ये एक एक उसको सौंफ को और एक एक उसको उठा उठा के खाती रहेगी मिश्री वगैरह को, और काफ़ी देर के लिए ये बिज़ी हो जाएगी क्योंकि कुछ उठाया जाता है, इससे कुछ नहीं उठाया जाता, तो उसमें ये आधा पौना घंटा लगी रहती है और मेरा मुझे काम का भी टाइम मिल जाता है और ये भी बिज़ी रहती है। यहाँ पे मैंने इसके लिए दलिया बनाया जो कि मैं बाकी बच्चों ने और सना भाभी ने तो इसको मुँह भी नहीं लगाया, पता नहीं उन्हें पसंद नहीं आ रहा था या क्या इशू था। इसने खाया, मरियम ने खाया, मैंने खाया और मरियम के बाबा ने खाया और किसी ने नहीं खाया। तो दोबारा से मुझे नसीहत हो चुकी है, मैं अब मरियम के लिए ही बनाया करूँगी। ये जी हमने मार्केट से ख़रीद लिया था। वैसे तो अगर आपके पास देसी है तो वो भी बहुत अच्छा है। ये मैं मार्केट गई थी तो मैं वहाँ से ख़रीद लाई, मैंने कहा चलें ये भी ट्राई करके देख लेते हैं। ये बनाना बहुत आसान है, दूसरे की निस्बत ये आसान है, मैंने इसलिए ख़रीदा था। सच बात ये है, ये पाँच से सात मिनट में बन जाता है। इसको गर्म पानी में डालें, पाँच मिनट बाद इसमें दूध डालें, दूध डाल के आप इसको थोड़ा सा पकाएं, उसके बाद इसमें शक्कर डाल लें। हम लोग वाइट शुगर बहुत कम यूज़ कर रही हैं आजकल, शक्कर क्योंकि आ चुकी है तो बस वही यूज़ होती है। उसके बाद जी अच्छा, मेरी एक दो फ्रेंड्स ने मुझे बेली फैट का पूछा था कि जब आपने वेट लूज़ किया था तो कैसे बेली फैट को कम किया था। उसके लिए मैंने लेमन बहुत यूज़ किया था, अदरक बहुत यूज़ किया था। अगर आपको ब्लड प्रेशर का इशू नहीं है तो आप अदरक को यूज़ कर सकते हैं, लेमन को यूज़ करें। सुबह उठते ही नीम गर्म पानी में लेमन यूज़ करें, दिन में सलाद पे लेमन यूज़ करें, अदरक का कावा बनाएं। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं एक दफ़ा फिर शेयर कर दूँगी, आप लोगों के साथ बना के भी दिखा दूँगी और मज़ीद एक दो वीडियोज़ और बना दूँगी वेट लॉस पे। इंटरमिटेंट फास्टिंग की थी मैंने, तो वो अगली वीडियोज़ में बता दूँगी। ओके जी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।